iOTA Classes.
Hello dear students, तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल iOTA Classes में। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग एग्जांपल नंबर 6 करने वाले हैं Rs Aggarwal का चैप्टर नंबर 13, अ, क्लास 9 कन-, अ, ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन। और इससे पहले के भी सारे के सारे एग्जाम्पल्स मैंने करवा रखा है और आने वाले वीडियोस इन सारे के सारे जो है आपको क्वेश्चन का अगर कोई क्वेश्चन नहीं बनाया आपने तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाओ, जहाँ के आपको ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन के नाम से आपको मिल जाएगा एक playlist geometrical class construction class 9 के नाम से। उसके अंदर आपको सारा का सारा क्वेश्चन का वीडियो लेक्चर मिल जाएगा। और इसे इस, इसी ना ही कि सिर्फ यही, इसके अलावा भी बहुत सारे चैप्टर्स जो हैं वो मैंने कवर करवा रखा है, आपको 9 क्लास के बहुत सारे चैप्टर्स वहाँ मिल जाएंगे। तो आइए डियर स्टूडेंट्स, अब जो है हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देख लो कैसे सॉल्व करेंगे। हमें बोला गया कि construct a triangle A B C, एक ट्रायंगल हमें बनाना है A B C in which B C is equal to 5.6 centimetre. B C जो बोला गया है 5.6 सेंटीमीटर लेना है और एंगल बी से हमको nine, sixty degree, thirty degree खींचना है। एंड क्या बोला है कि A B minus A C is equal to 3 centimetre. So A B minus A C जो है हमारा वो 3 सेंटीमीटर होना चाहिए। Measure A B and A C, तो देन उसके बाद हमको क्या करना है, ए बी और ए सी को मेजर करना है एंड जस्टिफाई योर कंस्ट्रक्शन, अपने कंस्ट्रक्शन को फिर जस्टिफाई करके भी दिखाना है। तो आइए सबसे पहले तो हम लोग बेस लाइन खींच लें, जो कि कहा गया है हमें 5.6 सेंटीमीटर का बी सी। तो चलिए हम लोग सबसे पहले बेस लाइन खींचते हैं 5.6 सेंटीमीटर का। तो ये हमारा, ये मैं यहाँ से कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर रहा हूँ और 5.6 सेंटीमीटर का एक बेस लाइन सबसे पहले मैं खींच लेता हूँ। तो <clears throat> ये रहा हमारा बेस लाइन, यहाँ से 5.6 बोला गया तो 5.5 यहाँ हो गया, 5.6 यहाँ आ गया। तो ये 5.6 सेंटीमीटर का मैं एक बेस लाइन खींच रहा हूँ डियर स्टूडेंट्स, देख लो। और जहाँ पर मैं, अ, ब्लू पेन का काम करूँगा आपको वहाँ पर डार्क से खींच, लाइन खींचना है, नहीं एक डार्क लाइन खींचना है जहाँ पे मैं ब्लू पेन का काम कर रहा हूँ। आपको बनाना पेंसिल सही है बट, अ, डार्क खींचना है। और जहाँ पर मैं रेड पेन का काम करूँगा वहाँ पर आपको हल्के हाथों से काम करना है। चलिए, तो हमारा ये काम हो गया, ये निकल गया बी सी, मैं इसका नाम दे रहा हूँ बी और ये नाम हो गया हमारा सी। और ये जो लेंथ है ये हमारा है 5.6 सेंटीमीटर बोल दिया गया था, तो ये ले लिया हम लोगों ने। अब आगे क्या बोला गया है कि एंगल बी से 30 डिग्री, एंगल बी यही हमारा, यहाँ से 30 डिग्री था। 30 डिग्री बनाने के लिए क्या करेंगे, बस एक आर्क लेंगे। मैंने एंगल्स बनाने के लिए एक वीडियो बना रखा है, बेसिक्स वीडियो, इसी के प्लेलिस्ट में आपको टॉप पे मिल जाएगा, आप खोजना मिल जाएगा, उसमें है डला हुआ। और वहाँ से आपको हर एक एंगल कैसे खींचा जाता है वो सब मैंने बता रखा है, चाहे कोई भी एंगल हो। तो सबसे पहले ये एक आर्क लोगे, आर्क लेने के बाद यहाँ से इस पॉइंट पर रख के जो पहला कट होगा हमारा वो होता है हमारा 60, तो ये हो गया 60। और 60 का आधा करेंगे तो 30 होगा। तो 60 का आधा करने के लिए क्या करेंगे, फिर यहाँ से यहीं से एक आर्क इधर की तरफ लेंगे और उसके बाद इस आर्क को यहाँ पर रख करके कट कर देंगे, तो हमारा 30 डिग्री मिल जाएगा। तो ये जो पॉइंट हमारा मिला है ये 30 डिग्री के लिए ही मिला है। अब हम लोग क्या करेंगे, बी से जो है हम इस पॉइंट को मिला करके एक साइड खींच लेंगे, ठीक है।
और वो लेंथ कितना लंबा भी खींच सकते हैं ना, वो लेंथ हमें मालूम नहीं कि कितना लंबा खींचना है, बस खींच देंगे। तो ये मैंने खींच दिया है ना, खींच दिया है। और 3 सेंटीमीटर क्योंकि बोला गया था कि A B minus A C is equal to 3 centimetre, तो 3 सेंटीमीटर पर एक पॉइंट ले लेंगे। तो यहाँ से देखो 3 सेंटीमीटर हमारा यहाँ पर है, एग्जैक्ट 3 सेंटीमीटर पर मैं एक पॉइंट ले लेता हूँ। तो एक पॉइंट मैंने 3 सेंटीमीटर पर ले लिया, ये रहा हमारा वो पॉइंट, ठीक है। अब उसके बाद क्या करेंगे, ये यहाँ से लेके यहाँ तक जो है डियर स्टूडेंट्स हमारा जो ये है ये पॉइंट हमारा, इस पॉइंट को मैं पी मान लेता हूँ कि let this is point is P. तो ये हमारा 3 सेंटीमीटर है बी पी। अब क्या करेंगे हम लोग, बी से पी को जो है मिला देंगे, इसको भी हल्के हाथों से मिलाना है तो इसलिए मैं रेड पेन का यूज़ कर रहा हूँ। तो बी से पी को आप यहाँ से पी से सी को मिला देंगे, तो पी से पॉइंट पी से सी को हम लोग मिला देंगे, ये मिला दिया, मिल गया। अब क्या करेंगे, पी सी को करेंगे बाइसेक्ट, perpendicular bisector. इसका जैसे perpendicular bisector करेंगे और जहाँ ये लाइन को जाकर कट करेगा वही हमारा ए मिल जाएगा, इसी लाइन पे कहीं ना कहीं ए मिलेगा। अब देखिए कहाँ मिलता है, तो मोर देन हाफ लेंगे, perpendicular bisector खींचने के लिए मैंने बताया मोर देन हाफ लेकर के एक आर्क इधर की तरफ लेंगे और एक आर्क हम लोग नीचे की तरफ लेंगे, तो ये आर्क नीचे ले लिया। Then उसके बाद क्या करेंगे, इस पॉइंट पर रख करके, पॉइंट पी पर रख करके इस आर्क को कट करा और इस आर्क को कट करा, ये दोनों आर्क, ये दो, ये दो पॉइंट हमें मिल गया है। अब हम लोग क्या करेंगे कि इस दोनों पॉइंट को मिला देंगे और perpendicular bisector जब भी मिलाओ आप डॉटेड लाइन में मिलाना, और जहाँ मिल जाए ना हमारा उसको जहाँ कट कर जाए। चलिए तो ये हमारा देखते हैं कि कहाँ कट करता है, ये कट किया है इस साइड, साइड को यहाँ कट कर रहा है। चलिए ये हमारा perpendicular bisector हो गया। जहाँ कट किया है डियर स्टूडेंट्स इस लाइन को, वही हमारा पॉइंट आ गया ए, यही हमारा जो पॉइंट है ये ए आ गया, और यहाँ से इसको हम लोग मिला देंगे तो ये ट्रायंगल हमारा बन गया, ये ट्रायंगल बन के तैयार हो गया है। देखिए ये ट्रायंगल हो गया हमारा कंप्लीट। अब हम लोग क्या करेंगे कि इसको भी हम लोग मिला देंगे, है ना, ये जो लाइन है हमारा ये लाइन डार्क लाइन होगा तो इसको भी हम लोग मिला देंगे। तो इसको अब हम लोग मिला रहे हैं, देखो ये, तो यही ट्रायंगल हो गया हमारा ए बी सी ट्रायंगल बन चुका है। अब हमें बोला गया कि इसको जस्टिफाई करके भी दिखाइए, तो जस्टिफाई करते हैं। अच्छा पहले मीज़र तो करना है, पहले तो मीज़र कर लेते हैं। इस पॉइंट को मैं ले लेता हूँ डी, तो जस्टिफिकेशन में काम आएगा हमारा। तो सबसे पहले तो हम लोग ये कर लेते हैं, हमें बोला गया कि measure A B and A C. चलिए ए बी एंड ए सी को मीज़र करते हैं। तो ए बी को अगर जब मैं मीज़र करूँगा तो देखो ए बी का लेंथ हमारा कितना आ रहा है, 6.1 सेंटीमीटर एग्जैक्टली आ रहा है, और इतना भी बुक में भी कहा गया है। तो 6.1 सेंटीमीटर हमारा है आ रहा है ए बी का लेंथ। तो यहाँ लिख दो कि A B is equal to, um, six point, हमें बोला गया था वेरिफिकेशन करने के लिए ना, <coughs> मीज़र करने के लिए। तो चलो मैं यहाँ पे वेरिफिकेशन लेता हूँ। तो ये हो गया हमारा verification, A B is equal to हो गया हमारा 6.1 सेंटीमीटर। अब हम लोग बी सी निकाल लेते हैं कि बी सी कितना आ रहा है, बी सी मेजर करते हैं, इसे ए सी, ए सी मेजर कर लेते हैं ना। बी सी तो हमारा 5.6 तो दिया हुआ था ही, चलो अगर ये मैं मेजर करूँ तो यह देखो कितना आ रहा है आपका 3.1 सेंटीमीटर के आसपास आ रहा है ना, 3.1 सेंटीमीटर। अगर एक आध एम एम में कुछ गड़बड़ हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो बी ए सी जो है हमारा is equal to 3.1 centimetre आ रहा है। अगर एक आध एम एम का गड़बड़ होता है डियर स्टूडेंट्स तो घबराना मत, उतना चलता है, ह्यूमन एरर है, है ना, हम लोग हाथ से बना रहे हैं, कोई ग्राफ ऑफ तो है नहीं, उतना चलता है। आइए अब जो है डियर स्टूडेंट्स हम लोग को इसको क्या करना है, जस्टिफाई करके दिखाना। तो आइए हम लोग जस्टिफिकेशन देखते हैं। तो अब चाहो तो यहाँ पर लिख दो कि ये हमारा 3.1 सेंटीमीटर आ रहा है और ए बी जो है हमारा वो कितना आ रहा है, 6.1 सेंटीमीटर आ रहा है। तो आप चाहो तो यहाँ लिख दो कि ये 6.1 सेंटीमीटर है हमारा। चलिए आइए अब हम लोग, अ, व-, अ, वेरीफि-, जस्टिफिकेशन देख लेते हैं। जस्टिफिकेशन तो देखो तो डियर स्टूडेंट्स अगर हम ये दो ट्रायंगल लें, एक ट्रायंगल में ले रहा हूँ ए पी डी या ए डी पी और एक ए डी सी ले रहा हूँ। तो in triangle A D P and triangle A D C, तो ए डी जो है वो कॉमन है हमारा, तो A D is equal to A D है ना, कॉमन, रीजन में डाल दो कॉमन। चलिए उसके बाद C D is equal to हो गया हमारा डी पी, है ना, bisector है ये, perpendicular bisector है तो ये बाइसेक्ट करेगा ना, तो C D is equal to क्या हो गया मेरा डी पी। रीजन में क्या डालेंगे कि A D is a perpendicular bisector. चलिए उसके बाद और क्या होगा हमारा, ये 90 डिग्री होगा, जब ये perpendicular bisector है तो 90 डिग्री होगा, तो angle A D P is equal to angle A D C is equal to 90 degree, दोनों किसके बराबर है, 90 डिग्री के बराबर है। तो देयरफॉर जो ट्रायंगल है हमारा, triangle A D P is congruent to triangle A D C के कॉन्ग्रुएंट हो गया। जब ये कॉन्ग्रुएंट हो गया हमारा डियर स्टूडेंट्स, तो अब क्या होगा कि ये वाला लाइन यानी कि A P is equal to A C हो जाएगा, तो therefore A P is equal to A C हो जाएगा। रीज़न क्या होगा कि बाय सी पी सी टी है ना, by C P C T, corresponding part of congruent triangle. तो हमारा A P equal to A C हो गया। तो अब देखो ये पूरा लेंथ जो भी है इसमें और उतना ही ब-, देखो ये हमारा जो बी पी है वो 3 सेंटीमीटर है, तो ये पूरा लेंथ जो भी है हमारा, तो जित-, जितना बड़ा ए पी है उतना ही बड़ा मेरा सी पी है, ए, जितना बड़ा ए पी उतना ही बड़ा मेरा ए सी है। तो अगर मैं ए बी में देखना और समझना था सजेशन, मैं यहाँ पर बनाता हूँ, देखो कि ए बी, ए बी का जो लेंथ है A B is equal to क्या होगा हमारा, तो B P plus A P, B P plus A P, ठीक है। तो ए बी को भी मैं ए बी रहने दे रहा हूँ, ए बी एक काम कर रहे हैं डियर स्टूडेंट्स, ए पी को मैं इस पार भेजता हूँ, जब ए पी इस पार आएगा तो माइनस में आएगा ना, तो चलो मैं इसको काट देता हूँ। तो ए पी जब इधर आया तो माइनस में आ गया, तो यानी कि A B minus A P is equal to हो गया बी पी। चलिए ठीक है, यानी कि बी पी जो है हमारा वो क्या हो गया कि A P minus A B minus A P. चलिए ठीक है, तो फिर ए बी की जगह पर मैं अभी ए बी रहने दूँ, है ना, ए बी की जगह पर मैं ए बी रहने देता हूँ, और माइनस देखो ए पी की जगह पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, इस ए पी की जगह पर लिख सकते हैं ना हम लोग ए सी, क्योंकि दोनों बराबर है, तो ए पी की जगह पर मैंने लिख दिया ए सी, ठीक है, इज इक्वल टू हो गया हमारा बी पी। चलिए तो ए जब ए बी में ए बी में ए पी माइनस करेंगे तो क्या बचेगा हमारा, ये बी पी ही तो बचेगा, तो यही तो हमारा बी पी आ गया। जब ए बी में डियर स्टूडेंट हम लोग ए सी माइनस करेंगे तो वो बी पी के बराबर आ रहा है, तो यही तो हमें बोला था कि क्वेश्चन में कि ए बी माइनस ए सी जो है वो कितना होना चाहिए, तीन सेंटीमीटर होना चाहिए। तो ए बी बी पी कितना है हमारा, बी पी हमारा तीन सेंटीमीटर है, इसको हम लोगों ने कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्ट करा था तीन सेंटीमीटर। तो चलिए A B minus A C is equal to हो गया थ्री सेंटीमीटर, ये बी पी का वैल्यू जो है हमारा थ्री सेंटीमीटर था, तो यही हो गया हमारा क्या, जस्टिफिकेशन डन हो गया। तो इस तरह से जो है आप लोगों को जस्टिफाई कर देना है अगर क्वेश्चन में जस्टिफिकेशन बोलेगा तो। तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, दोस्तों को जरूर शेयर किया करें। और फिर हमारी आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ की हम लोग एग्जाम्पल नंबर सेवन करेंगे इसी एक्सरसाइज का। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखें, जय हिंद, जय भारत।